नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम चर्चा करने वाले हैं कि पुदुचेरी के अंदर या पांडिचेरी, जो पहले पांडिचेरी कहा जाता था अब पुदुचेरी कहा जाता है, वहाँ पर राज्य बनाने की मांग उठ रही है। और इसके साथ हम देखने वाले हैं कि पुदुचेरी का जो इतिहास क्या रहा है, क्या राज्य बनाया जा सकता है, उसके लिए कौन से आर्टिकल का यूज़ किया जाता है, तो वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए ओके, हाल ही फिलहाल में जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, देखिए हमारे देश में ये Union Territories हैं, तो हमारे देश में टोटल आठ Union Territory हैं, यानी केंद्र शासित प्रदेश है। केंद्र शासित प्रदेश का मतलब होता है जहाँ पर केंद्र के द्वारा शासन किया जाता है, यानी वो जो राष्ट्रपति हैं उनके द्वारा लेफ्टिनेंट गवर्नर को वहाँ पर नियुक्त किया जाता है, वो वहाँ के प्रशासन को संभालते हैं। और कुछ एग्जम्पशंस दी गई हैं Union Territories में से, जो तीन Union Territories हैं, कश्मीर, जम्मू कश्मीर, दिल्ली और पुदुचेरी। पुदुचेरी में क्या है कि यहाँ पर ये जो तीन है, यहाँ पर विधानसभाओं का भी गठन हो सकता है, यानी यहाँ पर जो है वो मुख्यमंत्री भी बन सकते हैं। तो यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं, चल रहा है ना, हाँ, यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं एन रंगास्वामी जी, इन्होंने कहा है कि देखिए हमें हमारे जो ये UT है इसको केंद्र बना दीजिए, इसको राज्य बना दीजिए। हमें राज्य बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो ज़्यादा है, हम यहाँ पर कंपनीज को इनवाइट इनवाइट नहीं कर पा रहे हैं इन्वेस्टमेंट के लिए, तो इन रोजगार की क्षमताओं को मतलब बढ़ाना है तो हमें वो पावर चाहिए, इसलिए काफ़ी टाइम से ये डिमांड कर रहे हैं। एक्चुअल में एक दूसरी दूसरे तरफ से आप देखा जाए तो यहाँ पर ये जो डिमांड उठ के आई है, देखिए जब दिल्ली में इलेक्शन थे तब अरविंद केजरीवाल जी ने भी कहा था कि मैं दिल्ली को एक तरीके से स्टेट बनाना चाहता हूँ, लेकिन वो बना नहीं पाए। अब वो मुद्दा पता नहीं कहाँ पर है। सेम टू सेम आज ये मुद्दा उठ रहा है, क्यों? क्योंकि अब इलेक्शन आने वाले हैं, एक तरीके से इस नज़रिए से भी देखा जा सकते हैं। तो यहाँ पर टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए जिन्होंने कहा कि हमें टूरिज्म को बढ़ाना बढ़ावा देना है, वहाँ पे ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना है, इन कंपनीज को इन्वाइट करना है ताकि इन्वेस्टमेंट कर सके और एम्प्लॉयमेंट मिल सके, और ये सब करना है तो हमें स्टेट का एक दर्जा देना पड़ेगा। फिलहाल ये न्यूज़ आई है द हिंदू में, ये बात कवर की गई है। चलिए थोड़ा सा UT के बारे में जान लेते हैं। देखिए UT यानी जिसका मतलब होता है केंद्र शासित प्रदेश यानी Union Territories, वो क्यों नहीं इनको राज्य बना दर्जा दे दिया जाता है या किसी राज्य के अंदर क्यों नहीं मिला दिया जाता है, एक तो ये सवाल उठता है। खैर इसके बारे में बात करेंगे। देखिए यहाँ पर इन राज्यों को स्वतंत्र होने के लिए देखो एक तरीके से राज्य का दर्जा देने के लिए तो एक तो बहुत ज़्यादा ये बहुत ज़्यादा छोटे हैं, ठीक है। साथ ही साथ अगर इसको किसी दूसरे राज्य में मिलाया जाता है तो इनकी जो इकोनॉमिकल, कल्चरली, ज्योग्राफिकल जो कंडीशन है वो वहाँ पर सुटेबल नहीं है, आर्थिक रूप से, इकोनॉमिकल रूप से कमजोर है, जहाँ पर पॉलिटिकल अनस्टेबल है, तो इन सब चीज़ों के कारण ये अपना प्रशासन खुद चला नहीं सकते। अब ये प्रशासन खुद नहीं चला सकते यानी एडमिनिस्ट्रेशन खुद नहीं कर सकते, इसलिए जो ये सेंटर है वो यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन को संभालती है। कैसे संभालती है? केंद्र शासित प्रदेश में राष्ट्रपति के द्वारा जो वहां पर लेफ्टिनेंट गवर्नर को भेजा जाता है और वहां पर ये एडमिनिस्ट्रेशन चलाते हैं। हालांकि मैंने कहा ना पुदुचेरी, जम्मू कश्मीर और दिल्ली में तीन ऐसे एग्जम्पशन छोड़े गए हैं कि वहां पर एक तरीके के आधा राज्य की पावर है, यानी आप विधानसभा चुन लीजिए, विधानसभा का गठन किया गया है और वहां पर आप मुख्यमंत्री चुन लीजिए। जम्मू कश्मीर में फिलहाल अभी परिसीमन चल रहा है, वहां पर सीटों का निर्धारण हो रहा है, आने वाले टाइम में वो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, लेकिन यहाँ पर ये होने वाली, यहाँ पर भी एक मुख्यमंत्री होगा। क्लियर। देश के अंदर अभी हाल फिलहाल में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, Union Territories हैं। कौन कौन सी? दिल्ली, अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दादर और नगर हवेली तथा दमन दीव, जम्मू और कश्मीर, लद्दाख, लक्षद्वीप और पुदुचेरी। फिलहाल इसके बारे में बात करेंगे कि क्यों सरकार जो है इनको राज्य के अंदर क्यों नहीं मिला देती। एक तो सवाल ये भी उठता है कि सर इनको राज्य के अंदर मिला देते हैं और राज्य के अंदर मिलाने के बाद इनको एक तरीके से ऑटोनॉमी काउंसिल के वहां पर इनको दे देते हैं कि भाई यहाँ ये अपना क्षेत्र अपने अकॉर्डिंग चला लेंगे, लेकिन इनको राज्य का दर्जा वहां पर मिल जाएगा। तो वो सिर्फ चीज़ें क्यों नहीं हो रही, एक तो सवाल वो भी उठता है। फिलहाल इसके ऊपर भी बात बात करेंगे, क्योंकि हमारे देश के अंदर है ना कि हम किसी भी राज्य के अंदर किसी भी स्पेशल प्रोविज़न के अकॉर्डिंग या फिर किसी भी स्पेशल आर्टिकल के अकॉर्डिंग वहाँ पर उस पर्टिकुलर जाति को या फिर पर्टिकुलर समुदाय को एक स्पेशल पावर देकर उनका प्रशासन हम उनके हाथ में दे सकते हैं। तो ये सब चीज़ें क्यों नहीं कर पा रहे हैं? खैर इसके बारे में बात करेंगे। अच्छा, ये ऊपर सारा सारा हिंदी में, हिंदी को मैंने ज़्यादा प्रायोरिटी देते हुए उसको बड़े बड़े शब्दों में यहाँ पे लिखा है, इंग्लिश को थोड़ा सा कम प्रायोरिटी मैंने देते हुए उसको नीचे रखा है, छोटे कम शब्दों में लिखा है, लेकिन है दोनों की दोनों सेम। कहीं सोचो कि क्या है चीज़ें, कुछ बच्चों को इंग्लिश में समझ आ जाती है चीज़ें, कुछ को हिंदी में आते हैं, कुछ बायलैंग्वेज होते हैं, तो दोनों को के लिए ही चीज़ें हैं, सेम टू सेम ट्रांसलेशन है। क्लियर। अच्छा, ये रंगा स्वामी जी हैं जो Chief Minister है पुडुचेरी के। अच्छा, बात करते हैं थोड़ा सा इतिहास के बारे में बात करते हैं। देखिए, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था ना 1947 में, तब अंग्रेज यहाँ पे यहाँ से यहाँ से जा रहे थे, तो अंग्रेजों ने कहा था देखिए हम इस देश में से जा रहे हैं तो जितने भी जो प्रिंसली स्टेट हैं या फिर जितने भी जो स्टेट हैं यहाँ पर, वो अगर चाहें तो पाकिस्तान में मिल सकते हैं, चाहें तो भारत में मिल सकते हैं, जहाँ ना चाहें तो वो अपने आप अपना शासन चला सकते हैं। एक तरीके से भारत को जितना हो सकता था उतने टुकड़ों में तोड़ने की कोशिश की गई थी, माउंटबेटन योजना जो थी। अच्छा, वहां पर उस वक्त वल्लभ भाई पटेल जी थे, उन्होंने बड़े ही बड़े ही समझदारी से यहाँ पर गए, इन राज्यों के पास हस्ताक्षर करवाए, कहा कि आप शामिल होइए भारत के अंदर, और तभी के तभी भारत में मतलब उन्होंने सारे के सारे जो प्रिंसली स्टेट थे उनके साइन लेकर भारत में उनको शामिल कर लिया था। कुछ एक मिल गए थे, खैर उनको मैंने डिस्कस किया हुआ है, आप जाके एक प्लेलिस्ट आपको इसी चैनल में मिलेगी, पॉलिटी फ्रॉम लूसेंट करके, वहाँ पर लूसेंट से रिलेटेड मैं करा रहा हूँ, तो वहाँ पर डिटेल से भी थोड़ा बहुत बताया हुआ है। अच्छा, तो वहाँ पर क्या हुआ, 1947 के बाद ये बात हुई, तो 1949 के अंदर जब ब्रिटिश गए थे ना, राज्यों को वहाँ पर चार, जब 1949 में ब्रिटिश क्या गए थे, जब हमारा हमने अडॉप्ट किया था संविधान को, तो चार कैटेगरी में राज्यों को बांटा गया था, part A, part B, part C, part D, ठीक है। पार्ट ए के अंदर वो राज्य थे या फिर वो क्षेत्र थे जहां पर ब्रिटिश भारत के मतलब ब्रिटिश का सीधा तौर पर नियंत्रण था, गवर्नर थे वहां पर, गवर्नर प्रांत, ठीक है, वहां पर गवर्नर थे। अच्छा, फिर बी के अंदर क्या था, प्रिंसली स्टेट थे। सी के अंदर क्या था, चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस थे, जहां पर क्या था, जो अंग्रेज थे, अंग्रेजों ने चीफ कमिश्नर बिठा रखे थे, चीफ कमिश्नर्स के माध्यम से वहां पर वो राज किया करते थे। डी के अंदर अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये आइलैंड शामिल थे, ठीक है, यहाँ पर ही हो गया। 1956, 1956 में सी और डी को मिला लिया गया। बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट ऑफ 1956 के अंदर जो पार्ट सी है, पार्ट डी है, इनको मिला लिया गया और कहा कि आगे से अब चलकर देश के अंदर या तो राज, राज्य और Union Territory ही होंगे, ठीक है। तो वहां पर यह स्टार्ट हुआ था। पहले ये राज्यों को ऐसे बांटा गया था, part A, part B, part C, part D, ऐसे डिवाइड थी, थे। लेकिन 1956 के बाद स्टेट और Union Territories बन के आए थे। सेवंथ अमेंडमेंट यानी सातवां संविधान संशोधन हुआ था, तब ये Union Territory का कॉन्सेप्ट ऐड किया गया था संविधान के अंदर। ध्यान रखना है, Union Territory का जो आप कॉन्सेप्ट देखते हो ना, अरे भैया कहाँ गायब हो जाते हो, ठीक है। जो संघ शासित प्रदेश की जो अवधारणा है वो संविधान के सातवें संशोधन अधिनियम 1956 द्वारा जोड़ा गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे पहले Union Territory का नाम नहीं था, यहाँ पर ये शामिल हो जाते हैं। क्लियर हुआ? अच्छा, ये सारी चीज़ें मैंने बताई हैं कि 1947, 1950, 1947, 1950, 1956 ये जो चीज़ें हो रही हैं। अच्छा, मांग के कारण क्या है? देखिए, मांग का तो सबसे बड़ा कारण तो यही है क्योंकि एक तो इलेक्शन आ रहे हैं कि देखो हमें स्टेट बना दो। दूसरी चीज़ें ये कह रहे हैं कि देखो वहाँ पर जो रिसोर्सेज हैं उनके लिए कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। दूसरी चीज़ उसके अलावा क्या चीज़ है, वहाँ पर जो सरकार है कुछ क्षेत्र के ऊपर या वहाँ पर जो रीजन्स है वह उनके ऊपर नेग्लिजेंस है, मतलब कि उनका ध्यान नहीं है सरकार का, इम्प्रॉपर एलोकेशन है वहाँ के संसाधन रिसोर्सेज के ऊपर, वहाँ पर डिफरेंशिएट डिफरेंस है बहुत ज़्यादा, कल्चर, लैंग्वेज, रिलीजन यहाँ पर है, तो चाहते हैं कि हमें एक स्टेट का दर्जा दिया जाए। वहाँ पर रोजगार के अवसर पैदा करने हैं तो अर्थव्यवस्था वहाँ पर खराब हुई पड़ी है तो अर्थव्यवस्था को संभालना है तो हमें स्टेट का दर्जा दिया जाए। वहाँ पर कह रहे हैं कि डेमोक्रेटिक हमें चीज़ें चाहिए तो ज़्यादा प्रजातंत्र की मतलब प्रजा की चुनी सुनी जाए तो वहाँ पे हमें स्टेट का दर्जा चाहिए। कहा जाता है कि देखिए स्टेट जब किसी चीज़ को, किसी भी राज्य को Union Territory के अंदर लिया जाता है तो वहाँ पर उनके डेमोक्रेटिक राइट्स कम हो जाते हैं और जो स्टेट होता है वहाँ पर डेमोक्रेटिक राइट्स ज़्यादा होते हैं, तो ये बात सुनने को मिलती है। खैर, ये सारी बातें जो है वो इलेक्शन से रिलेटेड चीज़ें भी देखी जा रही हैं। फिलहाल ये बातें हैं, आगे चलते हैं। अच्छा, नए राज्यों के बनाने से प्रॉब्लम क्या क्रिएट हो जाती है, क्यों नहीं बना दीजिए। अच्छा, नए राज्य बनाने से तो एक ये चीज़ है कि वहाँ की अगर कोई पर्टिकुलर जाति है, वहाँ का कोई समुदाय है, कोई ट्राइब है, तो उसका डोमिनेंट होने का मतलब चांसेस होते हैं कि वो प्रभाव में ज़्यादा रहेगी, दूसरी जाति को दबाने की कोशिश की जाएगी। एक तो ये चीज़। और जो वहाँ के जितने भी अंतर क्षेत्रीय हैं यानी इंटर रीजनल इंटर रीजनल है, वहाँ पर प्रतिद्वंदता यानी एक तरीके से वैर उत्पन्न हो जाएगा। नए राज्यों के बनाने से भाई एक तरीके से पॉलिटिकल भी नेगेटिविटी पे जो पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंस है उनका नेगेटिव प्रभाव पड़ता है। नेगेटिव कैसे कि छोटे छोटे समुदाय हैं, उन्होंने अपनी इच्छा के अनुसार सरकार बना ली, कभी इच्छा के अनुसार अपनी सर, वो सरकार जो गिरा दी। साथ ही साथ जब नया राज्य बनता है तो वहाँ पर दूसरे राज्यों से आने वाले पानी को लेकर, इंटर स्टेट वाटर को लेकर, ठीक है, वो प्रॉब्लम होगी, सीमा को लेकर विवाद बढ़ जाएंगे वहाँ पर। और साथ ही साथ जब राज्य बनता है तो राज्य बनाने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया जाता है। जैसे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का जब विभाजन हुआ तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अभी आंध्र प्रदेश ने जैसे कितनी ज़्यादा रुपयों की मांग की, हाल फिलहाल में आई थी न्यूज़। अच्छा, अब नए राज्य बनाएंगे तो उनके लिए राजधानियाँ, बड़ी बड़ी प्रशासकों का निर्माण, तो ये सब करने से क्या हो रहा है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया जाएगा। तो एक ये चीज़ है। अच्छा, क्या कर सकते हैं क्या ऐसा? बिल्कुल ऐसा कर, किया जा सकता है। कैसे कर सकते हैं? आर्टिकल टू और आर्टिकल थ्री जो यहाँ पर है संविधान पार्लियामेंट को पावर देते हैं कि आप इनके द्वारा जो है स्टेट का दर्जा दे सकते हैं। आर्टिकल टू में कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, उनको फॉलो करते हुए राज्य को शामिल किया जा सकता है। आर्टिकल थ्री के अंदर कोई भी राज्य है उसको छोटा करना, उसको बड़ा करना, उसकी सीमाओं में परिवर्तन हो गया, उसके नाम में परिवर्तन हो गया, तो या फिर दो राज्यों को आपस में मिलाना, एक राज्य को अलग अलग कर देना, तो ये सारी चीज़ें हम आर्टिकल थ्री के अंदर भी कर सकते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशनली ये चीज़ें हो सकती हैं, ऐसा कि नहीं है कि नहीं हो सकती, ऐसा किया जा सकता है। अच्छा, थोड़ा बहुत पुदुचेरी के बारे में पुदुचेरी के बारे में हम जान लेते हैं। देखिए, पुदुचेरी के बारे में जब मैं कॉलेज के अंदर था ना, मैं सोचा करता था ये है कहाँ पर, क्योंकि स्टेट के अंदर इंक्लूडेड है। थोड़ा शायद आपको दिखे ना दिखे, देखिए चार जगह है, ये देखिए यनम, पुदुचेरी, कराईकल और यहाँ पर है माहे। तो ये जो चार हिस्से हैं, आप यहाँ पर देखेंगे ना, एक तरीके से केरल के अंदर पुदुचेरी का एक हिस्सा है, यानी एक तरीके से आपने जमीन ले रखी है, ठीक है, आपने आप हो मतलब राजस्थान के और आपने जमा जगह ले रखी है करना केरल के अंदर, तमिलनाडु के अंदर, आंध्र प्रदेश के अंदर, तो वो वाली बात होगी। पुदुचेरी है तो पूरा का पूरा यहाँ पर चार हिस्सों में फैला हुआ है, लेकिन कहीं ऐसा है एक इसकी जगह कहाँ पर है, केरल के अंदर, दो जगह इसकी तमिलनाडु में, एक जगह यहाँ पर आंध्र प्रदेश के अंदर है। तो 1962 के अंदर ये चार उपनिवेश हुआ करते थे, ये भारत को सौंपे गए थे और तब वहां पर फ्रांसीसी आए थे। देखिए 1674 की बात है, जब फ्रांसीसियों ने यहाँ पर इसको व्यापार के तौर पर अपनी वो किया था, व्यापार के रूप पे इसको अप, अपने अंडर लिया था, वहाँ के स्थानीय शासक ने इन्होंने खरीद लिया था। जब यहाँ पर सत्रहवीं शताब्दी हुई, इस तरफ सत्रहवीं शताब्दी के अंत में फ्रांसीसी और डच के बीच में काफ़ी लड़ाइयाँ हुई थी। फिर उन लड़ाइयों के बाद ब्रिटिश सरकार ने, ब्रिटिश जो सैनिक थे उन्होंने इसके ऊपर कब्जा कर लिया था और एट द एंड 1962 में ये हमारे पास मतलब भारत को दे के चले गए थे। अब यहाँ पर एक चीज़ है कि क्यों इनको स्टेट के अंदर क्यों नहीं मिला सकते, क्योंकि देखिए स्टेट के अंदर तो है ही, स्टेट के अंदर मिला दो ना। तो स्टेट के अंदर मिलाने के पीछे क्या है, अगर आप देखते हो कि हमारे देश के अंदर आठ Union Territories हैं, कहाँ गया वो, अरे कहाँ इतना पीछे चला गया क्या, हाँ, देखिए आठ टेरि-, आठ यूनियन टेरिटरीज हैं। कौन कौन सी? दिल्ली, अंडमान और निकोबार, चंडीगढ़, दादर और नगर हवेली, अ, दमन एंड द्वीप, जम्मू और कश्मीर, लद्दाख, लक्षद्वीप और पुदुचेरी। आप अगर इनकी पोजीशन देखें ना तो एक तरीके से सरकार ने या फिर जो, अ, हमारे देश की गवर्नमेंट है उन्होंने अपने, अ, इनको कंट्रोल करने के लिए, देखिए दक्षिण की साइड में तो पुदुचेरी हो गया, वहां पर कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप ऊपर की चले मध्य के अंदर देखें तो दिल्ली, और ऊपर की तरफ चलें तो चंडीगढ़, उससे ऊपर की तरफ चलें तो यहाँ पर जम्मू कश्मीर है। तो यहाँ पर एक तरीके से सरकार ने यहाँ कंट्रोल स्थापित कर रखा है, इनके जरिए अच्छे से कंट्रोल कर सकती हैं। एक रीजन ये भी है कि वो इनके अंदर मिलाना वो वैसे भी नहीं चाहेंगे कि सरकार यहाँ पर अपना सीधा इंटरफेयर चाहती है, कुछ भी दिक्कत हुई यहाँ पर यहाँ अपनी आर्मी भेजकर या फिर कुछ भी कर कर अपना कंट्रोल स्थापित कर सकते हैं वो। एक तो ये हो गया क्लियर। अब क्या कह रहे हैं, देखिए आगे की राह तो यही है कि देखिए राजनीतिक विचारों को दूर रखते हुए वहाँ के जो, अ, सोशल है, वो इकोनॉमिक है, इनको ज़्यादा प्रायोरिटी दी। वहाँ पर जो भ्रष्टाचार बढ़ रहा है तो भ्रष्टाचार को ख़त्म करते हुए वहाँ के लोगों को रोजगार देने के अवसर पैदा किए जाएं, सरकार को वहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है। तो ये सब चीज़ें बो-, बोली जा रही हैं, क्लियर। तो ये था पुदुचेरी को मान अपना एक राज्य का दर्जा बनाने के लिए किया गया एक मांग जो वहाँ के जो सीएम है वो कर रहे हैं। आने वाले टाइम में देखो क्या होता है। खैर ये सारी चीज़ें जो हैं वो इलेक्शन को मद्देनज़र रखते भी की जा सकती हैं। एक तरीके का आपको ये भी पॉइंट ऑफ व्यू ध्यान रखने की जरूरत है। फिलहाल ये सारी चीज़ें <laughs> इलेक्शन के टाइम में होती हैं। अगर किसी को नौकरी देनी हो तो इलेक्शन के टाइम में याद आती है कि हाँ अब बच्चों को नौकरी दे दी जाए, क्योंकि बच्चों के पास नौकरी नहीं है और वो वोट का साधन बन जाते हैं। फिलहाल ये सारी बातें होती रहती हैं हमारे देश के अंदर। तो ये तो था आज की डेट का पुदुचेरी को राज्य बनाने को लेकर एक मांग जो चल रही है उसका एक विश्लेषण। शायद आपको पसंद आया तो काफ़ी अच्छी बात है, पसंद आया तो थोड़ा बहुत हमें भी सपोर्ट कर दीजिए। सपोर्ट कैसे करते हैं, देखिए पैसे पूसे तो हम लेते नहीं हैं, सिर्फ एक छोटा सा आपका प्यार चाहिए। प्यार कैसे दे सकते हो, लाइक और थोड़ा सा और प्यार, सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने से क्या होता है यार, देखिए सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है, जिससे और वीडियोस बनाने के लिए हम खुश हो जाते हैं कि हाँ सामने वाले को समझ आ रहा है कि मैंने कुछ अच्छा काम किया है, उसको कुछ समझ में आया तो बहुत अच्छा लगता है। साथ ही साथ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को भी और चैनल को। और हाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात, अरे पीडीएफ कहाँ मिलेगी सर? पीडीएफ मिलेगी आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आप लोगों को इसकी मतलब पीडीएफ मिल जाएगी, तुरंत मिल जाएगी। जब आप ये वीडियो देखकर हट रहे होंगे ना, आप जाकर वो क्लिक करके आप देखेंगे तो मिल आपको वहां पर इसमें मिल जाएगी। खैर काफ़ी चीज़ें आती रहती हैं टेलीग्राम पर, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो इंपॉर्टेंट है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video.